में जब बने मैं दावे के साथ कहता हूँ है इनकी पार्टी के निजार साथ साल में जितने जंदन के खाते नहीं खुले होंगे साथ साल में जितने प्रदानमत्री आवास नहीं बने होंगे साथ साल में जितने सोचाले नहीं बने होंगे इतना किसान समा नीधी से लेकर, medical college से लेकर, college से लेकर, university से लेकर, खेल एकडमी से लेकर, हर मामले में, railway से लेकर, हर सेक्टर में आजाए, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, वो 9 साल में मोधी जी ने 7 साल से बैतर काम किया है, उनकी मार्केटिंग को उनको कर देगा राजस्तान केमपेन को लेके भाजपा के प्रदेश अद्देक्ष सीपी जोशी आज कोटा है है लगातार इस बारे में कारेकलाब कर रहे है सर कोटा जो आना हुआ है आपका जिस वज़े से आपका नहीं सहेगा राजस्तान ये एक ऐसी सरकार चुन के आगई जो चुनने के बाद राजस्तान की जनता के साथ दोखा देन के अलावा कोई काम नहीं किया उन्होंने काम संपूर्ण करजा माफ करेंगे किसानों का किसान निशिंत हो गया लेकिन आज 40,000 से जादा किसानों की जमीन निलाम होने के कगार पर है कई किसानों ने आत्मत्या कर लिए आरोप लगा कर मुख्यमंत्री के उपर कि आपने हमें दोखा दिया आज मैं आत्मत्या कर रहा हूं उन्होंने योओं को कहा हम बेरोजगारी बता देंगे बेरोजगारी बता तो नहीं दिया लेकिन राजस्तान के लाखों योओं का बविश्य बरबाद करने का काम किया और उसमें पूरी की पूरी Congress Party और सरकार इसमें सरलंगन है ये राजस्तान में नारी की शुरक्षा नहीं कर पाए है आज रोज कहीं कहीं School में हो, अस्पताल में हो, Ambulence में हो, मुगबदर बच्ची हो, छोटी मासूम बच्चियां हो, जिस प्रकार के दुशकर्म के केस आ रहे हैं, लगता है कि अपराधियों में भहे नाम की कोई शीज नहीं है, जिन्दा जला जया जाता है, मार दिया जाता है, गेंगवार होती है, जहां आम जनता में विश्वास होना चाहिए, अपराधियों में भहे होना चाहिए, यहां अपराधियों में विश्वास है, आम जनता में भहे व्यापत हो रहा है, आप देखें पूरे प्रदेश में किस प्रकार से ब्रस्टाचार के तांडव मचा हुआ है RPSC से लेकर कोई भी छोटा सा काम होता है या बड़ा काम होता है बिना पैसे दिया कैसे ब्रस्टाचार का तांडव राजस्तान में पहली बार इस प्रकार से राजस्तान की जन्ता ने देखा है और मैं इतना जरूर कह सकता हूँ कि इस सरकार का असली चेहराब सामने आ चुका है 2018 में मात्र डेड़ लाग वोटों के अंदर से इस सरकार चुन के आ गई जिसने सुष्टी करन के सारे रिकोर्ड तोड़ दिये पहली बार लोगों ने देखा है कि बगवा पतगा पर प्रतिमन हो रहा है इंदू उनावश पर प्रतिमन लगा रहे हैं किस प्रकार से मंदिरों को तोड़ा जा रहा है किस प्रकार से एक के बाद एक कैसे काम जो राजस्तान कभी नहीं देखे तो ऐसे में यह नहीं शहेगा campaign आज राजस्तान के जंजन का campaign बन चुका है महेंगाई को लेकर कहीं यह दार ना है कि गैंसरकार इसके लिए जिम्मेदार है देखिए पूरे देश बर में सबसे महंगा पेट्रोल कहा है पूरे देश बर में सबसे महंगा डिजल कहा है पूरे देश बर में सबसे महंगी बिजली कहा है पूरे देश बर में सबसे ज़्यादा विकल टेक्स कहां वसूल आ जाता है तो उस प्रदेश का नाम आता है राजस्तार और उसका जिमिदार कोई है आज ये देखे कि किसी भी उपोकता से किसान से गरीब से आप पर लिटर डिजल पैट्रोल का आठ से दस रुपया रोज उसकी जेब से काटोगे आपको राहत देनी है तो साड़े चार वर्ष जितना आपने किसान से और गरीब से वसूला है वो पैसा उसकी पाकेट में डालिए तब उसको राहत मिलेगी एक सीधा सीधा आरोप है कि भाजपा प्रपोगंडा पार्टी है क्या कहेंगा ये देश की जनता और प्रदीश की जनता जानती है बाजपा वो पार्टी है भारतिय जनता पार्टी जो कहती है वो करती है प्रपोगंडा तो आप है जो बरसों से कहता है कि कॉंग्रेस का हाथ गरीब के साथ कॉंग्रेस का हाथ किसान के साथ अगर होता तो राजस्तान देश आज सोने की चिडिया होता आपने इतने साल हो गए कॉंग्रेस पार्टी ने 60 साल काम किया ये प्रदानमत्री क्रामिंट सड़क योजना बीजेबी के राज में क्यों आई किसान सम्मानिदी बीजेबी के राज में क्यों आया किसान क्रेडिट कार्ट बीजेबी के राज में क्यों आया आईश्वान भारत जिसके बादला का बीमा फ्रिया व्यक्ति का वो बीजेबी के राज में क्यों आया हर गर में गेस का कनेक्शना उज्वला योजना बीजेबी के राज में क्यों आई हर गर में सोचा रही बना चीए हर गाव में सोचा रही बना चीए बीजीपी के राज में क्यों आया हर व्यक्ति का बैंक में खाता खुले ब्रसाचार समात हो यह बीजीपी के राज में क्यों आया आप चाहे रेलवे का विकास हो चाहे सिविल एविशन का डवलप्मेंट हो आप ग्रामिंट शड्क्यों हो चाए नशल हाईवे हो यह BBP कराज मिं ही क्यों आया, किसान सम्भान निदी, यह BBP कराज मिं किसान पर क्यों मिलने लगा, MSP लागत का डेट गुना, यह BBP कराज में क्यों आया, इसका जवाब Congreso Party दे. अब जो भाजपाव का जो चुनाव लड़ा जाएगा तो इसमें वसंद्रा जी का क्या रोल रहेगा इस बारे में वो पार्टी की वरिष देता है राष्टी उपाद्यक्ष है पूर मुक्यमंत्री है और भारती जनता पार्टी में सब लोग मिलकर ये ये कॉंग्रेस पार्टी में होता है कि मैं ही सब से अच्छा हूँ बाकी सब नकरा है निकम में है गदार है लेकिन भारती जनता पार्टी में चाये एक वरिष्ट कारिकर्ता हो चाये एक छोटा सा बूद पे काम करने वाला कारिकर्ता हो और कितने लोग जानेंगे एक आखरी सवाल है इस विदानसवा चुनाव में क्या प्रफॉर्मेंस बाजपा की है आप क्या हूं में अब तक की सबसे एथियासिक जीत भारती जनता पार्टी की होगी रिकोर्ड लेख लेना रिकोर्ड करने ना मेरी बात और जिस जिन रिजल्ट आएगा काउंटिंग आएगा उस दिन ये मेरा बयान वापस जनता को दिखाईएगा नहीं सहेगा राजस्थान को लेकर कोटा में आये थे सीपी जोशी निउज इंडिया के लिए कोटा से प्रणय विजय